प्यारे बच्चों, बीए फिफ्थ सेमेस्टर में आज हम वस्त्र उद्योग का डिस्कस करेंगे। भोजन के बाद वस्त्र मनुष्य की सबसे महत्वपूर्ण आवश्यकता है। यह सर्वाधिक पुराना उद्योग है। आधुनिक वस्त्र निर्माण का जन्म ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति से हुआ। ब्रिटेन से यह उद्योग अन्य देशों में जैसे यूएसए, जापान, चीन और भारत तथा विश्व के अन्य भागों में फैल गया। यह बहुत ही महत्वपूर्ण उद्योग है। यह मुख्य रूप से आम आदमी का उद्योग है, क्योंकि सूती वस्त्र सस्ते होते हैं और निर्धन लोग भी इसका प्रयोग करते हैं, इसलिए इसका मार्केट दुनिया में सर्वाधिक है। सबसे पहले हम factor affecting localisation of cotton textiles industry, इसके स्थानीयकरण के कारणों का जिक्र करेंगे। सबसे पहले स्थानीयकरण में, जैसे कि मैंने पूर्व में भी आपको बताया था, कच्चा माल आता है। सूती वस्त्र उद्योग के लिए यदि हम देखें तो सबसे महत्वपूर्ण कच्चा माल कपास है। बहुत से दुनिया के ऐसे भाग हैं जहां कपास के उत्पादक क्षेत्रों में ही ये इंडस्ट्री स्थापित हो गई है। जैसे अपने भारत में ही लें तो मुंबई और अहमदाबाद क्षेत्र, यूएसए में कपास की पेटी में भी यह उद्योग विकसित हुआ है। परंतु इस उद्योग के लिए स्थानीय रूप से कपास का उपलब्ध होना इतना अनिवार्य नहीं जितना कि लोह इस्पात उद्योग में लोहा और कोयला होते हैं। कपास एक हल्का कच्चा माल है जिससे निर्माण प्रक्रिया के दौरान वजन में, भार में कमी नहीं होती, अतः इसे कम परिवहन व्यय में दूर तक ले जाया जा सकता है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि कपास उत्पादक क्षेत्रों में यदि इंडस्ट्री हो तो कपास का परिवहन व्यय बच जाता है। ब्रिटेन में कपास बिल्कुल नहीं होती, फिर भी विश्व के आधुनिक सूती वस्त्र उद्योग सबसे पहले वहीं स्थापित हुए। और भी हमारे सामने एग्जाम्पल हैं, जैसे जापान है, जर्मनी है, फ्रांस है, पोलैंड है और इवन यूएसए का न्यू इंग्लैंड क्षेत्र है जहां कपास को दूसरे प्रदेशों से मंगाया जाता है। लेकिन क्योंकि ये बहुत ही हल्का कच्चा माल है तो इसमें परिवहन की लागत कम आती है। दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर है शक्ति के साधन। किसी भी इंडस्ट्री के लिए चालक शक्ति तो बहुत महत्वपूर्ण है। सूती वस्त्र में कोयले से ये प्राप्त की जाती है, अतः कोयला क्षेत्रों के निकट इंडस्ट्री को स्थापित किया जाता है। ब्रिटेन के लंकाशायर क्षेत्र इसका उदाहरण है। यदि नज़दीक कोयला न हो तो अन्य क्षेत्रों से मंगाना पड़ेगा, जैसे मुंबई के नज़दीक कोई कोयला क्षेत्र नहीं है, इसलिए अफ्रीका से कोयला प्राप्त किया जाता है।
आजकल जल विद्युत का भी काफ़ी प्रयोग होने लगा है, उसका बड़ा लाभ है। ये कोयले की अपेक्षा सस्ती तो है ही, इससे प्रदूषण भी नहीं फैलता। यूएसए के न्यू इंग्लैंड जो राज्य हैं, जापान है, स्विट्जरलैंड है, इटली और भारत के जो आधुनिक कारखाने हैं वो अधिकांश जल विद्युत से ही चलते हैं। तीसरा पॉइंट है सस्ता परिवहन। जिन देशों में सस्ते परिवहन की सुविधा है वहाँ कपास की उपज को न होने पर भी बाहर से आयात किया जा सकता है और विदेशों में भी निर्यात करने की सुविधा होती है। ब्रिटेन में सस्ते परिवहन के कारण से ही भारत, पाकिस्तान, मिस्र और यूएसए आदि से कपास आयात करके और तैयार माल को विदेशों में निर्यात करके इंडस्ट्री चल रही है। इसके साथ ही फोर्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है अनुकूल जलवायु। सूती कपड़ा उद्योग के लिए आर्द्र जलवायु जो समुद्र समीर वाली हो, इसको बहुत उपयोगी माना गया है। शुष्क जलवायु में धागा बार बार टूटता रहता है, जिससे सूत काटने में, कपड़ा बुनने में बड़ी कठिनाई आती है। वस्त्र उद्योग समुद्र के निकट हो, आर्द्र जलवायु क्षेत्र में हो तो बड़ा ठीक रहता है। यदि शुष्क जलवायु प्रदेश है तो उसमें आर्टिफिशियल ह्यूमिडिफिकेशन करना पड़ेगा और इस पे खर्चा लगेगा। अतः ब्रिटेन, जापान, रूस और भारत के महाराष्ट्र और गुजरात वाले क्षेत्र इसके लिए बड़े उपयोगी हैं। इसमें सात प्रतिशत तक लागत में बचत हो सकती है। पांचवा इंपॉर्टेंट पहलू है लेबर। सूती वस्त्र उद्योग में कुल उत्पादन लागत का लगभग 20 से 25 प्रतिशत लेबर पर खर्च किया जाता है। इसलिए इस उद्योग के लिए सस्ते और कुशल श्रम की प्रचुर मात्रा में उपलब्धि बहुत ही अनिवार्य है। विश्व के अधिकांश वस्त्र उद्योग के क्षेत्र अधिक जनसंख्या वाले क्षेत्रों में स्थापित किए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है जल की आपूर्ति। वस्त्र उद्योग की धुलाई, रंगाई, छपाई, कलफ करने के लिए बड़ी मात्रा में शुद्ध जल की जरूरत होगी। इसलिए सामान्यतः नदियों, तालाबों और नलकूपों आदि से जल का प्रबंध किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है पूंजी। इस उद्योग में पर्याप्त पूंजी की आवश्यकता होती है। ब्रिटेन, यूएसए, जापान आदि देशों में पूंजी की कोई कमी नहीं। भारत में भी जब ये स्टार्टिंग में मुंबई में लगा तो मुंबई क्योंकि हमारी कॉमर्शियल कैपिटल है, तो वो जो लोग कपास के निर्यात में शामिल थे उन्होंने ही वहाँ से पैसा कमा के सूती कपड़ा उद्योग में लगाया। नेक्स्ट पॉइंट है बाजार। मार्केट एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यदि बाजार और कपास उत्पादक क्षेत्रों में अन्य कारकों में बराबरी हो एक जैसी सिचुएशन हो तो उद्योग की अवस्थिति बाजार की तरफ होगी, क्योंकि विक्रय की सुविधा के साथ साथ परिवर्तनशील मांग और फैशन के अनुसार उत्पादन में परिवर्तन किया जा सकता है। ब्रिटेन और जापान में कपास की उपज नहीं होती, लेकिन मार्केट के कारण से इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा विकसित हो गई। सरकारी प्रोत्साहन भी एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है। सरकार भी कई बार विकास करने के लिए वस्त्र उद्योग को बड़ा बढ़ावा देती है। ब्रिटेन की सरकार और भारत इसका अच्छा एग्जाम्पल है। बच्चों, अर्ली स्टार्ट का बेनिफिट भी इंडस्ट्री को हमेशा मिलता है। जो क्षेत्र पूर्व में स्थापित हो गए वो अपनी स्थिति को मजबूत कर लेते हैं। लंकाशायर में मानचेस्टर इसका एक अच्छा उदाहरण है। आज के दिन भी यदि किसी क्षेत्र के महत्व का जिक्र करें तो उसको मानचेस्टर से जोड़ देते हैं। जैसे भारत में ही गुजरात में मानचेस्टर को, अहमदाबाद को मानचेस्टर कहते हैं। ये सारे वो पहलू थे जो स्थानीयकरण को प्रभावित करते हैं। इसमें आपने ध्यान दिया होगा कि कच्चा माल, शक्ति का साधन, सस्ता परिवहन, अनुकूल जलवायु, लेबर और मार्केट, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब हम उसके उत्पादन और वितरण का विश्व में जिक्र करेंगे। सूती धागा और सूती वस्त्रों का निर्माण सभी उष्ण कटिबंधीय देशों में किया जाता है। तथापि मशीनों द्वारा बड़े पैमाने पर जो उद्योग है वो लगभग 40 और 50 देशों में प्रचलित है। खासतौर से चीन, भारत, सोवियत संघ, यूएसए और जापान, ये बड़े इंपॉर्टेंट देश हैं। सर्वप्रथम हम चीन का जिक्र करेंगे। चीन में पहला आधुनिक कारखाना 1890 में स्थापित किया गया। अठारह सौ चौरानवे में चीन जापान युद्ध की संधि हुई और 1914 से 22 की अवधि में सारी इंडस्ट्री जापानियों के कब्जे में थी। 1920 तक संघाई सबसे बड़ा केंद्र था, जहां देश के 80 प्रतिशत तकवे थे और 1920 से 30 के दशक में इस उद्योग का विकेंद्रीकरण शुरू हुआ, परंतु फिर भी उन्नीस सौ उनचास तक इस पूरी इंडस्ट्री का लगभग आधा भाग संघाई में ही था। उन्नीस सौ उनचास के बाद कम्युनिस्ट शासन स्टार्ट हुआ और प्रारंभिक वर्षों में बहुत सी पूंजी और मशीनें हांगकांग में शिफ्ट हो गई।
1960 तक चीन में तकुओं की संख्या सोवियत संघ से अधिक हो चुकी थी और छियासठ तक दुनिया का सबसे बड़ा उत्पादक चीन बन गया था। इस समय भी विश्व का लगभग 41 परसेंट सूत और वस्त्र तैयार करके ये दुनिया में पहले स्थान पर है। आज के दिन दुनिया के कुल एक्सपोर्ट का 43 परसेंट चीन से ही आता है। इस उद्योग की इतनी तरक्की के निम्न कारण हैं। असल में चीन विश्व का बहुत बड़ा कपास उत्पादक क्षेत्र है। यहाँ लगभग 33 परसेंट कपास उपलब्ध होती है। चीन में कोयले के भी बड़े भंडार हैं। विशेष तौर से चियांग जियांग, हुआंगो आदि नदियों से जल विद्युत भी प्राप्त हो जाती है। ये बड़ी घनी जनसंख्या वाला देश है, लेबर बहुत सस्ती है और सस्ते वस्त्रों की घरेलू मांग भी खूब है। ये इंडस्ट्री बहुत ही अर्ली स्टार्ट हो चुकी थी, उसका लाभ भी इन्हें पता मिला। नहर और नदियों द्वारा सस्ता जल परिवहन भी उपलब्ध होता है। कम्युनिस्ट शासन के बाद विशेष तौर से जो योजनाएँ बनाई गई उसके तहत विकेंद्रीकरण पर काफ़ी जोर दिया गया और चीन में सूती वस्त्र की उद्योग की स्थिति यदि हम देखें तो दो तरह से दिखाई देती है। एक तो समुद्र तटीय क्षेत्र और दूसरे आंतरिक भाग। समुद्र तटीय सूती वस्त्र उत्पादन केंद्रों में संघाई, कैंटन, सिंगटाओ, टिएटसिन और डेरिन है। आंतरिक भागों में यांगत्से घाटी बड़ी इंपॉर्टेंट है। चीन के लगभग 50 प्रतिशत केंद्र, लगभग 70 प्रतिशत सूत और वस्त्र चियांग जियांग बेसिन में ही है। इसके अतिरिक्त वांगो घाटी और उत्तरी मैदान के होनान, हुपे, सेंसी व जेचवान क्षेत्र में भी सूती वस्त्र उद्योग का विकास हुआ है। वहाँ पर वुहान, नानकिंग, चोंगकिंग और अन्य क्षेत्रों में जैसे बीजिंग, ताइयुआन, होपे ये प्रमुख क्षेत्र हैं। बच्चों, चीन के बाद अब हम दूसरे इंपॉर्टेंट देश भारत का वर्णन करेंगे। भारत भी सूती कपड़े की दृष्टि से बड़ा इंपॉर्टेंट है। हमारी 16 प्रतिशत औद्योगिक पूंजी इसी इंडस्ट्री में लगी हुई है। कुल इंडस्ट्रियल लेबर का 20 प्रतिशत सूती कपड़ा में है। कुल औद्योगिक उत्पादन का 12 प्रतिशत, कुल राष्ट्रीय आय का 4 प्रतिशत तथा कुल निर्यात का साढ़े बारह प्रतिशत सूती कपड़े से प्राप्त होता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इसमें लगभग पाँच करोड़ व्यक्तियों को रोजगार मिला हुआ है।
कृषि के बाद ये दूसरा बड़ा रोजगार दिलाने वाला व्यवसाय है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि हमारी अर्थव्यवस्था में और हमारी सामाजिक स्थिति पर सूती कपड़ा कितना इम्पोर्टेंट प्रभाव डालता है। सबसे पहले भारत में आधुनिक मिल 1818 में कलकत्ता के पास फोर्ट ग्लास्टर में लगाई गई। यह मिल कुछ समय के बाद बंद हो गई। सही मायने में इसका आरंभ देखा जाए तो अठारह सौ चौवन से प्रारंभ हुआ, जब कवास जी डाबर ने मुंबई में पहली कपड़े मिल की स्थापना की। मुंबई की भौगोलिक परिस्थिति इसके लिए बड़ी अनुकूल थी और लोकल लेबर भी बहुत अवेलेबल थी, सस्ती। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ अनेक मिलों की स्थापना हुई। गुजरात के अहमदाबाद शहर में 1861 में शाहपुर मिल, अठारह में कैलिको मिल की स्थापना हुई। उन्नीस सौ सैंतालीस तक कारखानों की संख्या बढ़कर 423 हो चुकी थी। विभाजन से उद्योग को हानि हुई। भारत के हिस्से में 423 में से 409 कारखाने आए, परंतु कपास के उत्पादन क्षेत्र का 27 प्रतिशत भाग पाकिस्तान सत्ताईस प्रतिशत भाग भारत को मिला, शेष हिस्सा पाकिस्तान में चला गया। इसलिए सूती कपड़ा मिलों को कपास की भारी कमी का सामना करना पड़ा। अतः कपास का क्षेत्रफल और उत्पादन बढ़ाने की ओर विशेष ध्यान दिया गया। यदि भारत में इनिशियल स्टेज में देखें तो मुंबई और सूरत ये दो इम्पोर्टेंट सेंटर के रूप में उभर के आए। यहाँ पर इजी ट्रांसपोर्टेशन मतलब यातायात की बड़ी सुलभता, मार्केट और चीप लेबर की अवेलेबिलिटी थी। उसके बाद 1921 में रेलवे का विस्तार होने लग गया। देश के आंतरिक भागों से यातायात से शहर जुड़ने लगे। अतः कोयम्बटूर, मदुरई, बेंगलोर, नागपुर, इंदौर, शोलापुर जैसे स्थान बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो गए। बड़ोदरा में रॉ मटेरियल, मार्केट और लेबर की भी फैसिलिटी थी। कुछ आंतरिक भाग भी ऐसे थे जैसे नागपुर, ये कोयले के निकट था। कानपुर यूपी में यहाँ फाइनेंस की मार्केट की बड़ी सुविधा थी। कलकत्ता भी बहुत बड़ा बाजार था। जल विद्युत का भी इंडस्ट्री पर बड़ा पॉजिटिव असर पड़ा। पाइकारा जल विद्युत परियोजना से कोयम्बटूर, मदुरई, तिरुनेलवेली आदि सेंटर विकसित हो गए। यहाँ अन्य कारक भी थे जैसे low labour cost, labour intensive industry होने के कारण से ये बड़ा फेवरेबल पॉइंट था। लो कैपिटल, इस इंडस्ट्री में ज़्यादा कैपिटल की भी ज़रूरत नहीं होती और सरकार की तरफ से भी बड़े इंसेंटिव्स थे और भीतरी भागों में धीरे धीरे नगरीकरण और डिमांड बढ़ रही थी, इसलिए विकेंद्रीकरण को बड़ा प्रोत्साहन मिला। यदि भारत में देखें तो आज के दिन ये लगभग सौ नगरों में वितरित है। इसके प्रमुख जो क्षेत्र हैं वो पेंटागन के रूप में हैं, पंचभुज के अंतर्गत हैं। पाँच बिंदुओं को मिला दिया जाए, अहमदाबाद, मुंबई, शोलापुर, नागपुर, इंदौर और उज्जैन। ये पाँच बिंदु मिला दें जिसमें महाराष्ट्र, गुजरात और तमिलनाडु अग्रणी राज्य हैं, तो ये सबसे इम्पोर्टेंट इलाका सूती कपड़े के लिहाज से हो गया। महाराष्ट्र सूती कपड़े में सबसे आगे है। यह भारत का 38 परसेंट कपड़ा और 30 परसेंट सूत तैयार करता है। यहाँ तीन लाख लेबर रोज़गार करती है। 119 मिलें हैं, जिसमें से 57 मिलें अकेले मुंबई में हैं, जहाँ दो लाख लोग काम करते हैं। यूँ समझ लो कि मुंबई के विकास में सूती कपड़े का बड़ा अहम योगदान है। ये सबसे बड़ा केंद्र है, इसे कॉटनोपोलिस ऑफ़ इंडिया भी कहते हैं, कपास का विराटनगर। इतनी ज़्यादा तरक्की के लिए निम्न फैक्टर जिम्मेदार है। सबसे पहला तो यहाँ जलवायु आर्द्र है। ये सूती कपड़े के लिए बड़ी आदर्श जलवायु है। मुंबई एक बंदरगाह है, बाहर से आयात में और निर्यात में बड़ी सुविधा होती है। यहाँ पश्चिमी घाट पर कई जल विद्युत केंद्र हैं, जिससे पर्याप्त मात्रा में हमें जल विद्युत प्राप्त हो जाती है। ये काली मिट्टी का क्षेत्र है, इसकी पृष्ठभूमि में इंटरलैंड में कपास के लिए ये मिट्टी आदर्श है, अतः मुंबई को कच्चे माल सुगमता से मिल जाया करता है। यहाँ सस्ते और कुशल श्रम की भी अवेलेबिलिटी है। यहाँ के कपड़ों की भारत और विदेशों में बड़ी मांग है। मुंबई में सस्ता परिवहन उपलब्ध है, रेल और सड़क से देश के भीतरी भागों से ये जुड़ा हुआ है। मुंबई के व्यापारी कपास को बेचकर पूंजी जो कमाई उसको इंडस्ट्री में लगाया और अर्ली स्टार्ट का बेनिफिट भी मुंबई को प्राप्त हुआ। मुंबई के अतिरिक्त महाराष्ट्र में सूती कपड़े उद्योग के लिए शोलापुर, पुणे, सतारा, वर्धा, नागपुर, औरंगाबाद, अमरावती और जलगांव आदि क्षेत्र भी धीरे धीरे विकसित हो चुके हैं। दूसरा स्टेट है गुजरात। सूती कपड़े के लिए गुजरात नंबर दो पर है। इसमें कुल 118 मिलें हैं और सूती वस्त्र का सबसे इम्पोर्टेंट सेंटर अहमदाबाद है, जिसमें अकेले में तिहत्तर मिलें हैं। इसलिए गुजरात का मानचेस्टर हो गया अहमदाबाद। अहमदाबाद के इतने विकास के निम्नलिखित कारण हैं।
सबसे पहले तो ये कपास उत्पादक के मध्य में स्थापित है, अतः कपास को आसानी से कम कीमत पर फैक्ट्री को उपलब्ध होता है। मुंबई की भांति जलवायु भी आर्द्र है, जो उस उद्योग के लिए बड़ी अनुकूल है। सस्ती जल विद्युत है, लेबर भी सस्ती है, यातायात के साधनों से अहमदाबाद जुड़ा हुआ है। और मुंबई के कंपैरेटिव गजब की बात यह है कि यहाँ ज़मीन सस्ती है, जिससे कपड़ा मिलों के विस्तार में सुविधा होती है, लेबर के रहने का भी खर्चा कम होता है। अतः मुंबई में रहन सहन का खर्च बहुत ज़्यादा हो गया तो इंडस्ट्री धीरे धीरे अहमदाबाद की ओर खिसकने लगी। अहमदाबाद के कारखानों में अधिकतर सूती वस्त्र सस्ते वाले लट्ठा और धोतियाँ आदि बनते हैं, जिससे भारत जैसे निर्धन देश में इन कपड़ों की बड़ी मांग रहती है। गुजरात में बच्चों अहमदाबाद के अतिरिक्त भड़ौच, बड़ोदरा, सूरत, राजकोट, पोरबंदर, बिलीमोर और भावनगर और भी केंद्र विकसित हो चुके हैं। तीसरा स्टेट है मध्य प्रदेश, जहाँ खूब कपास उगाई जाती है, कोयला भी है और लेबर भी सस्ते मिल जाते हैं। यहाँ पर ग्वालियर, उज्जैन, इंदौर, देवास, रतलाम, जबलपुर और भोपाल मुख्य क्षेत्र हैं। तीसरा स्टेट है वेस्ट बंगाल, जिसमें सूती कपड़े का सबसे बड़ा केंद्र कोलकाता है। कोलकाता में आर्द्र जलवायु है, रानीगंज से कोयला मिल जाता है, घनी जनसंख्या से सस्ती लेबर मिल जाती है। रसायन उद्योग यहाँ खूब है, इसमें धोने व रंगने की सुविधा होती है। और कलकत्ता तो भीतरी भागों से जुड़ा हुआ है और बंदरगाह होने के कारण से दुनिया के अन्य क्षेत्रों से भी तो परिवहन की सभी सुविधाएँ यहाँ हैं, आयात निर्यात की सुविधा है और कपास उत्पादक क्षेत्रों से ये दूर है, अतः कपास को मंगाना पड़ता है। कलकत्ता के अतिरिक्त हावड़ा, मुर्शिदाबाद, हुगली, श्रीरामपुर, श्यामनगर, पनिहार अन्य मुख्य क्षेत्र हैं। अगला स्टेट है उत्तर प्रदेश। यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट सेंटर है कानपुर, इसे उत्तर प्रदेश का मानचेस्टर भी कहते हैं। यहाँ पर मुरादाबाद, वाराणसी, आगरा, बरेली, अलीगढ़, मोदीनगर, सहारनपुर, रामपुर, इटावा और मिर्जापुर प्रमुख क्षेत्र हैं। इस स्टेट में पश्चिमी भाग में ज़्यादा विकास हुआ है। यहाँ का कुल उत्पादन इस कारण यहाँ पर घनी जनसंख्या और परिवहन की सुविधा है। अगला स्टेट है तमिलनाडु। तमिलनाडु में 208 मिलें हैं, लेकिन इनका आकार छोटा है। सबसे इम्पोर्टेंट सेंटर है कोयम्बटूर, जिसे तमिलनाडु का मानचेस्टर भी कहते हैं। यहाँ 67 मिलें हैं। चेन्नई दूसरे नंबर पर है, यहाँ 10 मिलें हैं। इसके अतिरिक्त तिरुनेलवेली, तिरुचिरापल्ली, मदुरई, सेलम, पेराम्बूर, तूतीकोरन और काकीनाडा अन्य क्षेत्र हैं। बच्चों, ये बहुत ही एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इम्पोर्टेंट है। इस क्वेश्चन को आपने ढंग से तैयार करना है, जिसमें मैप और डेटा की ज़रूरत है। Thank you.